वेलकम तुदा नैटवर्क 18 आपने बात करना चाहूंगी कि आपने जो एक्टिंग करियर की शुरुआत दी उससे पहले आपकी जो पास लाइफ उसके बारे में थोड़ा सा बताई लोग स्टार्डम फेम बहुत देखते पर उसके पीछे क्या कहानी उसके बारे में थोड़ एक्टिंग करती ती गान गाती ती निए पैरंस में बूला कि स्टेज बिलो जो कर ना करो विल्म पढ़ाई नहीं जो मन करें वह करो और फिर मैंने कुछ साल आदिकाइजिंग में बताए कोपी राइटिंग की अबस्त करते पतानी कैसे मैं आ गई हैं तो आपने पूरा ग्रेजुएशन अप्लीट डिफरेंट फील्ड में की तो आपको ऐसा कब लगा कि नहीं आदिए इसको फुल टाइम अपना जॉब बनाना है तो ग्रेजुएशन में अच्छी अच्टिंग में ही की थी पर उस समय यह सब होता नहीं था सोशल मीडिया वगरा कुछ नहीं था तो मैंने मुझे एडवाइज दी थी कि अपनी पढ़ाई उस चीज में करो जिसमें तुम्हारा मन लगता है वो तुम्हारी परसनालिटी को बनाएगी ना की सिर्फ एक डिग्री जिस पर नाम लिखा हो कुछ भी तो जब मैं आड़ाइ इंटरनेट के और हमारे भी शुरू आत हो रही थी तो उस राइट प्लेस राइट टाइम अगर मैं मात करूंगी जैसे कई युवा जो है आज चाहते हैं बट उनके अंदर एक डर होता है कि क्या इसमें हम अपना करियर बना सकते हैं वो इस चीज से बहुत पीछ हटते कि क हमारे लिए एक सही करियर साबित हो सकते हैं तो उनके लिए आप क्या गहना चाहेंगे बहुत ही जायर डर है कोई भी फ्रीलांस फील्ड में जाने से पेले डर लगना बहुत ही अच्छी बात है इट मीन्स वाइस इट मीन्स तिंक अबट यू फ्यूचर तो मैं भी ऐसे ही बिल्कुल बिना सोचे समझें इस फील्ड में थी मैंने अच्छी काफी फाइनाइंशली सोचा कि मतलब मेरे रिजर्व है मैं यह कितना कमा पाऊंगी मैं यह रेंट पे कर पाऊंगी कि मुंबाई शहर में रहना असान नहीं है आज भी पर जो लोग सोचते हैं कि जो लोग अगर दर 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 है इस फील्ड में आने से उनको यह कहूंगे कि ढरने की ज़र कहुँ नहीं है उसको समझो और अगर आप पूरी तरह से अगर रिस्पॉन्सिपलिलिटी से होग जाद और आप प्ली दिए फ्रीलांस नहीं कर सकते हो तो जिएस कापशिटी में आप कर सकते So you can spread your, what do you say, skill, you can transmit your skill, you can transfer your skill, you can broadcast your skill, all of it, sitting at your house. So, अब भी तो कोई लिमिट है ही ने, बतरो! So maim, अगर मैं बात करूँ कि आपकी फिस्ट मुवी कौन सी थी? First movie, first ad, जो भी था वो कौन सी था? मेरी first movie थी Hindi Medium, और उसमें मेरा चोटा सा रोल था शुरू के सीन में, इर्फान साब के साथ, जो की बहुत ही, बहुत ही amazing experience था, उस चोटे सी सीन में उन्होंने मुझे, जो मैं करना चाहती थी करने दिया, उस तरह के actor थे वो, और बहुत फ़नी सीन था, comedy सीन था, और वो सीन ल होता है न, first movie हमें हमेशा याद रहती है, हम कितना भी काम कर लें industry में, लेकिन first जो चीज होती हमेशा याद रहती है, डर था, क्या था first movie से पहले, डर तो नहीं था, पर excitement बहुत थी, और वो दिल्ली में शूट हुआ था, हुसीन, करोल बाग में शूट हुआ था, हम दिख अज़ा काम है, पर दीरे तरी समझ आए कि शूटिंग ऐसी होती है, और माला एफांसर आए और उनने ऐसे अपनी लाइन चले गए और अवे को समझ भी नहीं कि अरे, वाह, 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 और याज़ा था, तो मैं जैसे कि अभी बात की जाए तो आपने अपने अपना फुल करने की कोशिश करते हैं, तो ओडिशन देते रहना है, यह ओप करना है कि अच्छी चीजे मिले करने को, मैं कॉमेडी ज्यादा करती हूं तो और तिंग वो एक बहुत गिफ्ट होता है, लोग को हसापाना, तो आइ तिंग और तो को फिल्मों में फानी रोल थोड़े कम दि अकांशा दिक्षित लोकल एटीन दिल्ली